बच्चों, माँ की ममता पाठ का सेकंड पार्ट आप लोग को बताने जा रहे हूँ। मतलब पाठ का प्रसंग है कि देव शर्मा अपनी माँ को छोड़कर चला जाता है, नंदी ग्राम मठ में रहने लगता है और वहाँ पर भिक्षा मांगने सावित्री के यहाँ जाता है और सावित्री भिक्षा देने में देरी करती है। क्यों? क्योंकि वो पति की सेवा कर रही थी, पतिव्रता नारी थी। सावित्री कैसी थी? प्रति, पतिव्रता नारी थी और वो पति की सेवा में लग, लगी हुई थी, इसलिए भिक्षा देने में लेट होता है और पहुँचती है भिक्षा देने के लिए देव शर्मा के पास, तो वो क्रोध हो, में होकर क्रोधित दृष्टि से उन्हें देखने लगता है। और तब सावित्री कहती है कि तुम मुझे क्रोध की दृष्टि से क्यों देख रहे हो? अब तुम्हारे क्रोध भरे दृष्टि से मुझ पर कोई प्रभाव नहीं पड़ने वाला। अब मैं तुम बगुले और कौवे की भांति मुझे नहीं जला पाओगे। क्यों? क्योंकि तुम्हारा जो सात्विकता था, तुम्हारी जो सिद्धि मिली थी, वो तुम्हारे माता पिता के पुण्य कर्मों से मिला था। पिता के कर्म क्या थे कि पिता ने उन्हें वेद का शिक्षा, अच्छे संस्कार जन्म के समय ही दिए थे और माता की कल्याण कामना, माता पुत्र की हमेशा कल्याण की कामना करती है। तो इसीलिए तुम्हारे अब वो तुम्हारी दोनों सिद्धियाँ अब समाप्त हो गई हैं। अब तुम्हारे द्वारा मुझे कुछ कोई समझ कोई कष्ट नहीं हो सकता है। तुम्हारे द्वारा मुझ मुझमें क्या कहती है कि धिक्कार है, जिस माँ ने अपने गर्भ में तुझे नौ महीने रखा था, फिर और बड़े लाड प्यार से पाला था, और उस माँ को तुम असहाय छोड़कर वन में तप करने चले आए हो। तूने यह न सोचा कि माँ ने तेरे बचपन में तेरा विष्ठा तक साफ किया है, तेरे बीमार होने पर रात दिन एक कर दिया। दुखी माँ को असहाय छोड़कर तीर्थ करने के लिए निकल पड़े हो। तीर्थ और व्रत से अपने जीवन का प्रेम परम ध्येय मान चुके हो। पर याद रखो, जिस सिद्धि को पाकर तू घमंडी बन गया था, उसमें तेरी कोई बहादुरी नहीं है। तेरे धर्मात्मा पिता ने तेरा जो विधिवत संस्कार किए थे, उसके कारण जब तब से तुझे यह सिद्धि प्राप्त हुई है। परंतु माता को जो दुखी रखने रखने से वह सब अब समाप्त हो चुकी है। ब्राह्मण याद रख, जिसकी माँ पुत्र के कारण दुख उठा रही है, उसका स्नान, तीर्थ, यज्ञ सब बेकार है, वृथा है।
साथ ही जीवन भी व्यर्थ है। जो मातृभक्ति, भक्तिपूर्वक अपनी माता की सेवा नहीं करता, उसी के लिए स्नान, तीर्थ, जप, तप, यज्ञ, श्लोक और परलोक में फल देते हैं। जो व्यक्ति माता की सेवा तन मन धन से करता है, वह धन्य है, उसी का जीवन सार्थक और सफल है। इसलिए यदि तू अपना भला चाहता है तो आज ही माँ के पास चला जा और जब तक वह जीवित रहे, तब तक उसकी सेवा मन लगा कर करना। जो यथार्थ बात है, मैंने तुझे कह दी, यदि तू अपना भला चाहता है तो इसे स्वीकार कर। भूल जा कि अब तुमने कोई देवी शक्ति है। अब तो बगुले और कौवे के जलने के साथ ही जल गई। बगुले के रूप में क्या था? तेरी माता की सात्विक कल्याण कामना। बगुले के रूप में तुम्हारे अंदर माता की सात्विक कल्याण कामना था और कौवे के रूप में तेरी काली करतूते। कौवे ने बीट कर तुझसे तेरे तप को निकाल कर बाहर कर दिया, तू स्वयं अपनी ही क्रोध अग्नि से भस्म हो जाता। पर मूड देख, बलाका बन, तेरी माता की आहें तुझे नहीं, केवल तेरे पुण्यों को जलाकर स्वयं भस्म हो गई। तेरी रक्षा तेरी माता की यह भावना करती रहती है। मेरा बेटा जहाँ भी रहे सुखी रहे, उस पर कोई विपत्ति न आए। ईश्वर वह नासमझ है, उस, उसने नहीं अपनी नासमझी ने मुझे दुखी किया है। मेरा बेटा अकेला विदेश में है, हे प्रभु उसका बाल भी बांका न हो, यही मेरी विनय है। आप सदा उसकी रक्षा करते रहें। यह ठीक है, उसने मुझे दुख देकर पाप किया है, पर हे प्रभु उसके इस पाप के बदले में उसे दुख न दे, क्योंकि उसके दुख से मेरा दुख और भी बढ़ जाएगा। यही तेरी माता हर वक्त प्रार्थना करती रहती है, वही तुम्हें कवच बनकर बचा लिया है। यह सुनकर देव शर्मा संताप यानी और दुख से पश्चाताप से भर जाता है। वह सोचने लगता है, कहाँ है माता, कहाँ माता के लिए मेरी यह निष्ठुरता है कि निष्ठुरता मने निर्दयता, कि मैं असहाय को भूखा मरने के लिए छोड़कर भाग आया, और कहाँ वह ममतामयी अपने स्वाभाविक स्नेह से मेरा कल्याण चाहती रही है। यह सोचकर उसने सावित्री से कहा, बहन आपकी आज्ञा से मैं अभी सीधा माँ के पास जा रहा हूँ, उनसे अपने लिए अपराध की क्षमा मांगूँगा। वे मेरी माँ है, मुझे जरूर क्षमा कर देंगी। सावित्री को श्रद्धा से नमस्कार करके वह चला जाता है। उसे देख माँ गले लगाकर पूछती है, बेटा मैं तो तुझे रोज़ याद करती थी, तू क्या माँ को बिल्कुल ही भूल गया था? ये पाठ का सारांश हुआ बेटा। और प्रश्नोत्तर भेज रही हूँ, लिख लेना। वैकल्पिक प्रश्न ध्यान से सुन लीजिए। देव शर्मा की माता का नाम क्या था? रोहिणी।
देव शर्मा की माता का नाम था रोहिणी। रोहिणी को किस बात का दुख ज़्यादा समय तक सालता रहा? क्या पुत्र के छोड़कर चले जाने का? देव शर्मा किस जगह के मठ में रहने लगा था? प्रश्न है, देव शर्मा किस जगह के मठ में रहने लगा था? किस जगह के मठ में रहने लगा था? नंदीग्राम। नंदीग्राम। बगुला के रूप में देव शर्मा के पास कौन आया था? बगुला के रूप में देव शर्मा के पास आया था माँ की सात्विक कल्याण कामना। कौवे के रूप में कौन आया था? उसकी काली करतूते। देव शर्मा की सिद्धियाँ क्यों नष्ट हो गई? क्यों नष्ट हो गई थी? पिता को दुख देने के कारण। पिता, माता को दुख देने के कारण, पिता को नहीं, माता को दुख देने के कारण। देव शर्मा को सिद्धियाँ कैसे प्राप्त हुई थी? पिता के संस्कारों के कारण। पिता के संस्कारों के कारण। इस कहानी की मूल शिक्षा क्या है? इस कहानी का मूल शिक्षा है कि अपने कर्तव्य का पालन करना चाहिए। कहानी का मूल शिक्षा क्या है? अपने कर्तव्य का पालन करना चाहिए। प्रश्न का आंसर भेज रही हूँ, याद कर लीजिएगा। और एक्सरसाइज यहाँ है। ये क्वेश्चन दिया है, विशेषण और विशेष्य लिखिए ना। विशेषण क्या होता है? जिसकी विशेषता बताई जाए वो विशेष्य है, और जो विशेषता है विशेषण है। जैसे काला पहाड़, यहाँ किसकी विशेषता बताई गई? पहाड़ की, तो पहाड़ क्या है? विशेष्य हो गया। और काला क्या है? विशेषण। इसी तरह कुछ शब्द दिए हैं, उसमें विशेष छाट कर लिखना है। जैसे संतोषी, संतोषी कौन है? ब्राह्मण। पुस्तक में से लिखना, और भी कुछ लिख सकते हो। अपूर्व, अपूर्व क्या है? शक्ति, है ना। अपूर्व शक्ति। शक्तिशाली, शक्तिशाली क्या है? विशेषण है। और किस विशेष्य क्या है? तपस्वी। पतिव्रता, पतिव्रता क्या है? विशेषण है। ये विशेषण किसकी विशेषण है? सावित्री की, नारी की या सावित्री की। असहाय माँ, असहाय क्या है? विशेषण है। माँ क्या हो गया? विशेष्य, क्योंकि माँ की विशेषता है क्या? असहाय। धर्मात्मा, धर्मात्मा विशेषण है और पिता विशेष्य। जिसकी विशेषता बताया जाए वो विशेष्य हो गया, और जो विशेषण है वो विशेष, विशे, विशेषता है वो विशेषण हो गया। अगला क्वेश्चन है विधिवत, वत लगाकर शब्द बनाइए। जैसे शाश्वत, पूर्ववत, चार शब्द, पांच शब्द बनाना है। तक ये लेसन कंप्लीट हो गया। इसको ध्यान से पढ़ लीजिएगा। वैकल्पिक प्रश्न आएंगे और प्रश्न के उत्तर भी।